आप सभी लोग बेहतर जानते होंगे कि उत्तर प्रदेश राजनीति के क्षेत्र में कितना महत्वपूर्ण स्थान रखता है। आप सभी लोग इस ये भी जानते होंगे कि अधिकतर आपके प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश ने ही दिए हुए हैं। अभी करंट में आप दो लोग देख लीजिए, प्रधानमंत्री मोदी बनारस से चुनकर आते हैं, आप समझ रहे हैं। और आप सभी को मालूम होगा कि यहाँ लोकसभा सीटें 80 हैं, यहाँ राज्यसभा सीटें 31 हैं, विधानसभा सीटें आपको 403 देखने को मिलेगी, विधान परिषद सीटें आपको 100 देखने को मिलेगी। यानी कि आप कह सकते हैं कि केंद्र में आने के लिए, सत्ता में आने के लिए अगर जिसने उत्तर प्रदेश को अच्छे से जीत लिया, वो एक तरह से आधी सफलता उसके कब्जे में आ जाती है। इसी तरह आप देख सकते हैं कि बिहार, उत्तर प्रदेश, इन पर काफ़ी फोकस में रहता है हर राजनीतिक पार्टी का। 2014 में भी आप लोगों ने देखा होगा बीजेपी को काफ़ी अच्छी सफलता मिली। 2019 में भी आपने देखा है लोकसभा चुनाव में बीजेपी को काफ़ी अच्छी सफलता मिली हुई थी। तो इसी में हम देखिए कि उत्तर प्रदेश के राजनेताओं के बारे में मुझे लगता है कि आप लोगों को एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए, और आप लोगों ने पिछली क्लासों में देखा भी होगा, हम लोगों ने योगी आदित्यनाथ के बारे में भी जाना, फिर उसके बाद हम लोगों ने मुलायम सिंह यादव के बारे में जी भी जाना। एक तीसरा नाम राजनीति के क्षेत्र में इस समय कुमारी मायावती, जिन्हें आप लोग मायावती जी कहते हैं, इनका भी काफ़ी उछल के आता है, और एक अखिलेश यादव। तो मायावती के बाद हम लोग अखिलेश यादव के बारे में भी बात कर लेंगे, लेकिन पहले हम लोग मायावती के बारे में एक सामान्य परिचय देखते हैं। इससे पहले आप लोग एक बार उत्तर प्रदेश को देख लीजिए। देखिए ये हमारा प्यारा भारत, इसमें आप जाएंगे तो उत्तर प्रदेश आपको यहाँ देखने को मिलेगा। देखिए इसकी राजधानी लखनऊ है, और आपको बता दूं कि 24 जनवरी 1950 को स्टेट का दर्जा मिला था उत्तर प्रदेश को, ठीक है। और आपको विधानसभा, लोकसभा, राज्यसभा, विधान परिषद, इन सब की सीटें बता चुका हूं, तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और अगर हम लोग बात करें तो 75 जिले देखने को मिलेंगे आपको उत्तर प्रदेश में। कितने? 75। आप समझ सकते हैं क्या स्थिति है। तो बहन जी की आप लोग फोटो भी देख सकते हैं, ये हैं बहन जी, ठीक है। और इनके पूरे नाम की बात करें तो आप देखेंगे कि मायावती प्रभुदास इनका नाम है। और इनके जन्म की बात करें तो हम 15 जनवरी 1956 को इनका जन्म होता है, यानी कि आज़ादी के बाद इनका जन्म होता है। जन्म स्थान कहाँ है इनका? नई दिल्ली में।
अगर इनके हम पिताजी की बात करें तो आप देखेंगे श्री प्रभु दास इनके पिताजी का नाम है। और माता की बात करें तो श्रीमती राम राठी एवं इनकी माता। और वैवाहिक स्थिति की बात करें तो आप सभी लोग जानते हैं और हर कोई जानता है कि इन्होंने शादी नहीं की हुई है। उमा भारती ने भी शादी नहीं की हुई है, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। वैवाहिक स्थिति देख ली आप लोगों ने। शिक्षा में अगर हम बात करें तो आप लोगों को ये भी मालूम होना चाहिए कि मायावती काफ़ी पढ़ी लिखी है। तो आप समझ सकते हैं कि काफ़ी, इसीलिए आप देखते हैं कि चार बार मुख्यमंत्री बनना और इतने समय तक केंद्र में मतलब एक तरह से अपनी भूमिका निभाना एक बहुत बड़ी बात होती है। तो इन्होंने बीए किया हुआ है, बी बीएड किया हुआ है, एलएलबी भी की है और Kalindi college BMLG college से और गाजियाबाद से, इसमें मेरठ विश्वविद्यालय और दिल्ली विश्वविद्यालय में भी इन्होंने शिक्षा प्राप्त की हुई है। तो ये तो इनकी शिक्षा की बात हो गई, ठीक है। और अभी अभी आप देखते हैं तो व्यवसाय की बात करें तो ये वकील भी हैं, इन्होंने कानून की पढ़ाई भी की हुई है और आप सभी जानते हैं कि राजनीतिक भी हैं और सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं। और याद रखिए इन्होंने बौद्ध धर्म अपनाया हुआ है। आप जानते हैं भीमराव अंबेडकर ने भी बौद्ध धर्म अपनाया था। अब और आप लोगों को अगर बौद्ध धर्म के बारे में जानना है तो गौतम बुद्ध के बारे में जरूर पढ़ लीजिएगा। हम लोगों ने भी आपने देखा होगा कि गौतम बुद्ध की Biography कवर की हुई है। Biography के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें जाकर आप लोग देखते रहिएगा। वैसे उस सूची में आप लोग देखेंगे कि हमारे प्रधानमंत्री अभी तक जो जितने भी रहे हैं, राष्ट्रपति रहे हों और भी जो चर्चित व्यक्ति रहे हैं, उन सब के बारे में एक सामान्य जानकारी दी गई है, वहाँ देख सकते हैं आप लोग। इनकी राजनीतिक पार्टी की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि बहुजन समाज पार्टी इनकी राजनीतिक पार्टी है अपनी। और इनके पसंदीदा पसंदीदा नेता है कांशीराम। और आप सभी जानते होंगे कि बहुजन समाज पार्टी की स्थापना कांशीराम जी ने की थी, ठीक है। और इसमें अगर हम लोग राजनीतिक यात्रा की बात करें, सबसे जरूरी अगर किसी के बारे में होता है तो आजकल आप देखिए राजनीतिक यात्रा ही देखते हैं लोग कि इन्होंने कहाँ कहाँ सफलता पाई हुई है, कब कब ये मुख्यमंत्री रही हुई है, इन्होंने क्या हासिल किया है राजनीति के क्षेत्र में। तो जैसे आप देखेंगे कि उन्नीस सौ चौरासी में बहुजन समाज समाज पार्टी का गठन होता है और कांशीराम जो दलित नेता थे इन्होंने किया था इसका, और मायावती को पार्टी के सदस्य के रूप में शामिल किया गया था उस समय। फिर आप देखेंगे कि उन्नीस सौ नवासी में नौवीं लोकसभा के आम चुनाव में मायावती ने सफलतापूर्वक चुनाव लड़ा और जीता भी, और वह पहली बार संसद सदस्य के रूप में चुनी जाती है। आप जानते होंगे कि लोक लोकसभा सदस्य होता है ये डायरेक्ट जनता के द्वारा चुना जाता है, और जो आपका राज्यसभा सदस्य होता है इसे आपके विधायक चुनते हैं, ठीक है। डायरेक्ट जनता के द्वारा आपका राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव नहीं होता है, ये भी आप लोग याद रखिए। और राज्यसभा सदस्य का कार्यकाल छह साल का होता है और लोकसभा सदस्य का कार्यकाल पाँच साल का होता है, ये भी आप लोग याद रखिए। फिर आप देखेंगे कि इसमें आप उन्होंने काफ़ी अच्छे से जीत हासिल की और लोकसभा में उत्तर प्रदेश के बिजनौर निर्वाचन क्षेत्र से प्रतिनिधित्व किया। जिस तरह से आप देखते हैं ना कि हमारे प्रधानमंत्री वाराणसी क्षेत्र से चुने गए, तो इसी तरह से बिजनौर क्षेत्र से चुनी गई थी। फिर आप देखेंगे कि अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में वह पहली बार राज्यसभा या फिर सांसद के रूप में उच्च सदन की सदस्य बनती हैं। उन्नीस सौ नवासी में वो लोकसभा में चुनी जाती हैं और उन्नीस सौ चौरानवे में वह राज्यसभा में चुनी जाती हैं। ठीक है, फिर आप देखेंगे जून उन्नीस सौ पंचानवे में उत्तर प्रदेश राज्य में मुख्यमंत्री के रूप में काम, काम करने वाली पहली भारतीय दलित महिला बनकर उन्होंने इतिहास बनाया। आप समझ रहे हैं कि भारत में अगर कोई दलित मुख्यमंत्री हुई है तो पहली मायावती जी थी। कब? जून उन्नीस सौ पंचानवे में पहली बार मुख्यमंत्री बनती हैं उत्तर प्रदेश की। और आप देखेंगे कि 18 अक्टूबर उन्नीस सौ पंचानवे तक पद पर बनी रहती हैं। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ छियानवे से अंठानवे तक उन्होंने उत्तर प्रदेश राज्य विधानसभा में विधायक विधायक के रूप में काम किया और 21 मार्च उन्नीस सौ संतानवे को दूसरी बार वह उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बनती हैं। आपसे आपकी परीक्षाओं में भी क्वेश्चंस पूछा जा सकता है, कहीं भी आपसे क्वेश्चंस पूछेगा कि पहली दलित मुख्यमंत्री महिला कहाँ की थी, कौन थी, तो आपको याद रखना होगा मायावती जी। फिर आप देखेंगे 20 सितंबर उन्नीस सौ संतानवे तक इस पद पर वो दूसरी बार मुख्यमंत्री रहती हैं। ठीक है, फिर आता है उन्नीस सौ अंठानवे का समय, तो आप देखेंगे कि वह उत्तर प्रदेश के अकबरपुर निर्वाचन क्षेत्र से बारहवीं लोकसभा की सदस्य के रूप में दूसरी बार चुनी जाती है। उन्नीस सौ अंठानवे में जो लोकसभा के चुनाव होते हैं बारहवीं लोकसभा के, उसमें मायावती जी अकबरपुर जो लोकसभा क्षेत्र है यहाँ से चुनी जाती है। ठीक है, फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ निन्यानवे में तेरहवीं लोकसभा के चुनाव होते हैं, उसमें भी वो चुनाव जीतती हैं। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद पंद्रह दिसंबर सन 2001 में दलित नेता कांशीराम ने एक भव्य रैली में घोषणा की कि मायावती उनकी राजनीतिक उत्तराधिकारी होंगी और उनके साथ साथ बहुजन आंदोलन की एकमात्र उत्तराधिकारी होंगी। यानी कि पूरी कमान आप कह सकते हैं कि इनकी पार्टी की इनके हाथों में आ चुकी थी, ठीक है, बीएसपी की। फिर आप देखेंगे फरवरी 2002 को उन्हें उत्तर प्रदेश विधानसभा की सदस्य के रूप में फिर से निर्वाचित किया जाता है।
और आप देखेंगे कि मार्च 2002 में वे अकबरपुर लोकसभा सीट से इस्तीफा देती हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर कोई लोकसभा और विधानसभा से चुना जाता है तो उसे किसी एक सीट पर ही रहना पड़ेगा, या तो वो लोकसभा सदस्य रह सकता है या विधानसभा सदस्य रह सकता है, ऐसा नहीं कि दोनों का बना रहे। तो आप समझेंगे कि उन्होंने मुख्यमंत्री बनने के लिए लोकसभा सीट से इस्तीफा देती हैं। फिर आप देखेंगे 3 मई 2002 को वह तीसरी बार उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बनती हैं और वो 26 अगस्त 2002 तक बनी रहती हैं इस पर। फिर आप देखेंगे कांशीराम का स्वास्थ्य खराब होने पर 18 सितंबर 2003 को वह बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बनती हैं 2003 में, ठीक है। फिर आता है अप्रैल 2000, अप्रैल मई 2004, तो उन्होंने उत्तर प्रदेश के अकबरपुर निर्वाचन क्षेत्र से चौथी बार चौदहवीं लोकसभा की सदस्य के रूप में फिर से चुनाव लड़ते हैं और जीतती भी हैं, ठीक है। फिर आता है आप देखेंगे जुलाई 2004 में उन्होंने लोकसभा से इस्तीफा दे देती हैं और दूसरी बार वो राज्यसभा के सदस्य बनती हैं। उसके बाद आप इनकी राजनीतिक सफर में आगे बढ़ेंगे तो 27 अगस्त 2006 की बात है कि वह दूसरी बार पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में चुनी गई थी 2006 में। फिर आप देखेंगे 13 मई 2007 की बात है कि वह उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री फोर्थ टाइम बनती हैं, यानी कि चौथी बार वो उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री चुनी जाती हैं। और इस पद पर वो आप देखेंगे कि 14 मार्च 2012 तक बनी रहती हैं। और आप जानते हैं कि 2012 के बाद अखिलेश यादव आते हैं मुख्यमंत्री बनकर उत्तर प्रदेश में और 2017 तक रहते हैं। उसके बाद आप देखते हैं कि योगी आदित्यनाथ आते हैं। तो वर्ष 2012 में आप देखेंगे विधानसभा चुनाव में मायावती की बहु-, बहुजन समाज पार्टी में ने समाजवादी पार्टी के खिलाफ अपना बहुमत खो दिया, यानी कि इनकी पार्टी को बहुमत नहीं मिला, ठीक है। उसके बाद ये राज्यसभा के लिए चुनी जाती हैं और आप सभी जानते हैं कि 2012 से 2017 तक ये राज्यसभा सदस्य रहती हैं। उसके बाद 2018 में आप देखते हैं कि इनका कार्यकाल भी खत्म हो रहा था और तभी इन्होंने इस्तीफा दे दिया, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि इनके पास इतने सदस्य विधायक नहीं थे कि ये राज्यसभा में चुनी जाते हैं, तो इसीलिए इन्होंने क्या किया कि पहले ही अपना इस्तीफा दे दिया, ठीक है। तो ये तो है इनकी क्या है ये राजनीतिक सफर, कि इनकी राजनीति कहाँ से इन्होंने शुरू की, कहाँ कहाँ से चुनाव लड़ा, किस तरह से जीत हासिल की, उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री कितने टाइम बनती हैं। लेकिन आप देखेंगे इन पर कुछ किताबें भी लिखी गई हैं।
इन्होंने भी किताबें लिखी हुई हैं और इन पर भी कुछ किताबें लिखी हुई हैं। तो पहले तो आप देखिए कि मायावती पर आधारित पुस्तकों के बारे में, तो आयरन लेडी कुमारी मायावती एक पुस्तक लिखी जाती है, ये वरिष्ठ पत्रकार मोहम्मद जमील अख्तर ने लिखी थी। तो इस तरह के क्वेश्चंस कई बार आपकी परीक्षाओं में उत्तर प्रदेश में भी पूछ लेता है, तब भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और अगर आप लोग पसंद करते हैं अपने नेता को तो कम से कम इनके बारे में, इनकी बुक्स के बारे में मालूम होना चाहिए। और आप देखेंगे 14 अप्रैल 1999 को डॉक्टर अंबेडकर की जयंती की पूर्व संध्या पर श्री काशीराम द्वारा विकसित की गई थी ये बुक। क्या नाम था? आयरन लेडी कुमारी मायावती। फिर आप देखेंगे एक बहन जी पुस्तक भी लिखी गई थी, मायावती की राजनीतिक जीवनी अनुभव अनुभवी पत्रकार अजय बोस द्वारा लिखी गई थी। इस पुस्तक के बारे में भी आप लोग जानकारी इकट्ठी रख सकते हैं। और अगर हम बात करें कि मायावती जो द्वारा कौन-कौन सी बुक्स लिखी गई हैं, तो इसे भी आप लोग देख लीजिए। इसमें एक शामिल है बहुजन समाज और उसकी राजनीति, ये मायावती द्वारा लिखी गई थी। और आप देखेंगे 3 जून सन 2000 को पार्टी की 25वीं सालगिरह पर श्री काशीराम द्वारा विकसित किया गया था इस बुक्स को, ठीक है। फिर आप देखेंगे मेरा संघर्षमय जीवन एवं बहुजन आंदोलन का सफरनामा पुस्तक को भी आप देखेंगे 15 जनवरी 2006 को मायावती के 50वें जन्मदिन पर श्री काशीराम द्वारा विकसित किया जाता है इसे। फिर आप देखेंगे काशीराम जयंती की पूर्व संध्या पर आप देखेंगे 15 मार्च सन 2008 को my struggle redone life and of Bahujan Samaj, यानी कि मेरी और बहुजन समाज की संघर्ष यात्रा विकसित की गई थी। तो ये तीन बुक्स हो गई इन्होंने जो खुद लिखी हुई है, ठीक है, इनके बारे में भी याद रखिए। एक आप देखते हैं कि जब भी राजनीति उठापटक होती है तो गेस्ट हाउस कांड का नाम आता है। आखिर ये था क्या? आप देखते हैं हमेशा जब भी अखिलेश और मायावती के बीच गठबंधन हो रहा था तब भी काफी उछल के आ रहा था ये। तो आप देखेंगे कि यूपी में राजनीति में आप देखेंगे 2 जून 1995 का दिन था और स्टेट गेस्ट हाउस कांड के रूप में इसे जाने जाता है। दरअसल क्या हुआ कि उस समय आप देखेंगे काशीराम की अगुवाई वाली पार्टी बासपा से सपा मुखिया मुलायम सिंह यादव ने उन्नीस सौ तिरानवे में गठबंधन करके राजनीति की नई इबारत लिखी थी। यानी कि इससे पहले भी आप देखेंगे कि इनकी गठबंधन हो चुका है सपा और बासपा का। दोनों पार्टियों ने विधानसभा चुनाव गठबंधन पर लड़कर सत्ता की सीढ़ियां तो चढ़ी, लेकिन दो साल बाद ही देखेंगे आप लोग कि इस रिश्ते में ऐसी दरार पड़ी जिससे यूपी की रियासत बदल गई सियासत।
और ऐसा ही तो आपने देखा है कि अभी अखिलेश और मायावती के गठबंधन के बाद हुआ कि कुछ समय के बाद आपने देखा है कि दोनों अलग हो जाते हैं और बयानबाजी करने लगते हैं, ठीक है। लेकिन आप देखेंगे इस 2019 के गठबंधन में मायावती जी को काफ़ी लाभ मिला हुआ है राजनीति में। आप देखते हैं उनके 10 के करीब लोकसभा सदस्य चुने जाते हैं, ठीक है। और आप देखेंगे इसके चलते 2 जून उन्नीस सौ पंचानवे को बासपा ने सरकार से समर्थन वापसी का ऐलान कर दिया और इससे आप देखेंगे मुलायम सरकार अल्पमत में आ गई, यानी कि इनके पास बहुमत नहीं रह गया। और इससे नाराज होकर सपा कार्यकर्ताओं ने सांसद विधायकों के नेतृत्व में लखनऊ के मीराबाई मार्ग स्थित स्टेट गेस्ट हाउस का घेराव कर शुरू कर दिया। और ये आप देखेंगे कि घंटों ड्रामा चलाई और बाद में आप देखेंगे भाजपा के कुछ नेताओं के हस्तक्षेप और मामला राजभवन पहुँचने पर पुलिस सक्रिय हुई और किसी तरह मायावती को बचाया गया। और मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बासा, बासपा यानी कि BSP supremo Mayawati guest house कमर, कमरा नंबर वन में रुकी हुई थी। और उनके साथ आप देखेंगे बासपा विधायक और कार्यकर्ता भी मौजूद थे। और इस दौरान सपा कार्यकर्ताओं ने बासपा के लोगों से मारपीट भी कर उन्हें बंधक भी बनाया और मायावती ने खुद को बचाने के लिए कमरे का दरवाजा अंदर से बंद कर लिया, क्योंकि ये बदले की भावना आप देखिए उत्तर प्रदेश से बहुत समय से चली आ रही है। आप देखते थे कि बीएसपी की सरकार आती थी, इनके लोगों से बदला लिया जाता था, इनकी सरकार आती थी, बीएसपी के लोगों से बदला लिया जाता था। और अधिकतर राजनीतिक पार्टियों में आप देखते ही रहते हैं और ये राज्यों में खेल चलता ही रहता है बदले का एक तरह से। और इस बीच आप देखेंगे सपा के दबंग विधायक एक एक करके बासपा के विधायकों को उठाकर अगवा करने लगे और गेस्ट हाउस के बाहर खड़े फोटोग्राफरों ने इस पूरे हंगामे को सिलसिलेवार तरीके से कैमरे में कैद भी किया। और बाद में आप देखेंगे सीबीसीआईडी ने इसे बतौर सबूत इस्तेमाल किया और इस कांड में हजरतगंज कोतवाली में तीन मुकदमे भी दर्ज हुए थे और इस मामले की तब तफ्तीश सीबीसीआईडी को दी गई और सीबीसीआईडी ने आरोप पत्र अदालत में दाखिल किया और सरकार आती जाती रही और स्टेट गेस्ट हाउस का मुकदमा चलता रहा। और ये आप देखेंगे अभी भी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। तो ये चलता रहेगा क्योंकि आप जानते हैं कि हमारी अदालतों में बहुत लंबा कोई भी काम होता है, लंबा चलता रहता है। कई केस आप लोगों ने ऐसे भी सुने होंगे कि मतलब कई लोगों को एक तरह से उन पर मुकदमा होता है, वो जेल जाते हैं और बाद में जब फैसला आता है तो उनसे कह दिया जाता है कि आप निर्दोष हो, यानी कि वो अपने हिस्से की सजा तो भुगत ही चुका है, उसके बाद आप कह रहे हैं कि वो निर्दोष है। तो बड़ी लंबी प्रक्रिया होती है न्यायालयों की और इसीलिए आप देखते हैं कि लोग अधिकतर लोग न्यायालय में जाना ही पसंद नहीं करते हैं, वो अपनी आवाज़ को दबा लेते हैं कि क्योंकि न्याय मिलेगा लेकिन लंबा न्याय चलता है, समझ रहे हैं। मायावती से जुड़े कुछ विवाद भी रहे हैं, इन्हें भी आप लोग देख लीजिए। एक आप लोगों ने सुना होगा ताज कॉरिडोर केस, ये सन 2002 की बात है। केंद्रीय जांच ब्यूरो ने ताज हेरिटेज कॉरिडोर से संबंधित प्रोजेक्ट में वित्तीय अनियमितताओं के शक के आधार पर कुछ अन्य लोगों के साथ मायावती के घर पर भी छापा मारा था। और फिर आप देखेंगे जून सन 2007 में तत्कालीन राज्यपाल टीवी राजेश्वर ने घोषणा की कि मायावती के खिलाफ कोई ठोस सबूत नहीं था, और जिसके चलते आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट में भी इस मामले में सीबीआई की याचिका खारिज कर दी गई और मायावती के खिलाफ मुकदमा चलाने के निर्देश देने के लिए भी असहमति जताई गई। तो ये भी विवाद इनसे जुड़ा रहा। एक आप देखेंगे डिस डिस्प्रोपोर्शनेट संपत्ति का केस भी काफी चर्चित रहा है। इसमें क्या था, सीबीआई ने मायावती के खिलाफ आय के औपचारिक स्रोतों के साथ आय से अधिक संपत्ति रखने के आरोप में मामला दर्ज किया। और इस पर आप देखेंगे कि मायावती जी का कहना था कि यह उनकी आय का हिस्सा नहीं है, बल्कि उनके समर्थकों का प्यार है और जो उन्हें गिफ्ट्स देने देते रहते हैं। फिर सन 2011 में आप देखेंगे केंद्र सरकार ने मायावती के खिलाफ दायर अपील को खारिज कर दिया और इसके बाद सन 2012 में इस मामले को भी रद्द कर दिया गया। किंतु इसके एक साल बाद तक सीबीआई इसकी जांच करती रही और थोड़ी सी बात बाद एक केस भी बंद हो गया। तो ये भी आप केस इनसे जुड़ा रहा। समय समय पर आप देखेंगे इनकी आलोचनाएं भी होती रही हैं। आप ने देखा होगा मायावती जी अब तक कई मामलों में आलोचनाएं की जा चुकी हैं इनकी। जैसे आपने देखा होगा कि एक बार मुख्यमंत्री के कार्यकाल के दौरान इनकी बौद्ध हिंदू धर्म और दलितों की कई प्रतिमाएं स्थापित कराई गई, जिसमें वे खुद भी शामिल थी। इसमें करदाताओं का पैसा बर्बाद करने के लिए इनकी काफ़ी आलोचना भी हुई है। और इसके अलावा आप देखेंगे वर्ल्ड बैंक फंड की अव्यवस्था के लिए भी, भी आलोचना का शिकार हुई। एक बार उन्हें विकीलीक्स के आरोप का भी सामना करना पड़ा। अभी भी आप देखते हैं कि उत्तर प्रदेश में जब मायावती का राज रहा तो लोग कहते रहे कि इन्होंने अपनी मूर्तियां बनाए बनाती रही, मूर्तियों पर पैसा खर्च करती रही, तो ये भी चल, चलता रहा है। मूर्ति पर पैसे खर्च करने की बात आती है। हालांकि हाल ही में आप देखेंगे यानी मार्च 2019 में भारत की सुप्रीम कोर्ट ने मायावती से हाथी की मूर्ति और साथ ही खुद की मूर्ति पर खर्च होने वाले पैसे का स्पष्टीकरण भी मांगा था। तो ये भी विवाद इनसे जुड़ा हुआ है। 2019 में आपने देखा होगा लोकसभा चुनाव में अप्रैल 2019 में भारत के चुनाव आयोग ने आचार संहिता का उल्लंघन करने के लिए बहुजन समाजवादी पार्टी की प्रमुख जो मायावती जी हैं इन्हें 24 घंटे का प्रतिबंध लगाया था। आचार संहिता का इन्होंने उल्लंघन किया था। दरअसल आयोग का यह यह पता चला था कि मायावती चुनाव के दौरान धर्म के आधार पर वोट की अपील कर रही थी, तो इस विवाद में भी इनका नाम जुड़ा रहा और 24-48 घंटे तक इन पर प्रतिबंध भी लगा था। तो ये कहानी है मायावती के बारे में।
और इनके बारे में हम लोगों ने एक सामान्य जानकारी देख ली है। और देखिए, किसी के पूरे जीवन के बारे में कवर कर पाना एक छोटी क्लास में मुश्किल होता है। और मैंने तो देखिए गूगल किताबों से ही इनके बारे में जानकारी इकट्ठी की हुई है। अगर आपको लगता है कहीं गलती है तो आप लोग नीचे सुधार के लिख दिया करिएगा, क्योंकि मैं पर्सनल इन्हें नहीं जानता हूँ कि मतलब इनके बारे में सब कुछ जानकारी मेरे पास उपलब्ध हो। मैं तो गूगल या फिर कहीं किताबों में जो भी पॉइंट उठाता हूँ वहीं से उठा के आप लोगों को बता देता हूँ। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अखिलेश यादव के बारे में एक सामान्य जीवन परिचय उनका भी हम लोग देखेंगे कि राजनीति में किस तरह से आए, उनकी क्या जिंदगी रही है। ठीक है।